नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। क्या आपसे रेस्टोरेंट जैसा paneer Tikka masala नहीं बनता है? ये उतना भी मुश्किल नहीं है। आज मैं आपको दिखाऊंगी कि बहुत ही आसान तरीके से घर पर ही रेस्टोरेंट जैसा paneer Tikka masala कैसे बनाते हैं। आप मेरे वीडियो को बस एंड तक ज़रूर देखिए ताकि कुछ भी आपसे मिस ना हो। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो paneer Tikka masala बनाने के लिए देख लीजिए, मैंने दो सौ ग्राम पनीर लिया है और उसको मैंने बड़े पीसेस में काटा है और चौकोर पीसेस में काटे। मैंने आधा शिमला मिर्च लिया है, उसको भी बड़े बड़े पीसेस में काटा है। आधा अनियन है, उसको भी मैंने इस तरह से काटा हुआ है। और एक टीस्पून मेरा जिंजर गार्लिक पेस्ट है, हाफ टी स्पून सॉल्ट है, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी है, वन टीस्पून ये मेरा Kitchen King masala है और हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है और ये हाफ कप कर्ड है। ये हंग कर्ड है, गाढ़ा दही ही लीजिए। और ये थोड़ा खाने का कलर है, अगर आपको चाहिए तो आप दीजिए, नहीं चाहिए तो मत दीजिए। तो पहले हम मैरिनेट कर लेते हैं पनीर को। तो सबसे पहले हम पनीर को डाल लेते हैं एक मिक्सिंग बाउल में। ये अनियन और ये शिमला मिर्च, ठीक है, salt, Kitchen King masala, Kashmiri red chilli powder और ये इतना जिंजर गार्लिक पेस्ट डालना है। ये हाफ टी स्पून के लगभग है, इतना हम करी बनाने में यूज़ करेंगे। और कर्ड ये देख रहे हैं हाफ कप है, ये पूरा डाल देना है। और ये खाने का रंग है, इसको मैं बस दो तीन ड्रॉप ही दूंगी। अब इसको अच्छे से मिला लेना है। ये वन फोर्थ टीस्पून Turmeric है, हल्दी, वो भी हम डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा कसूरी मेथी भी अगर आप डाल देते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो वो आप पर है, आप ज़्यादा डालती हैं कम। मैंने यहाँ पे एक चम्मच के लगभग कसूरी मेथी डाला है और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच के लगभग, एक मिनट, एक चम्मच के लगभग मैंने यहाँ पे देखिए सरसों तेल डाला है, इससे भी बहुत अच्छा इफेक्ट आता है। अब अच्छे से मिक्स करके इसको ढककर हमको पंद्रह मिनट रखना है। पंद्रह मिनट में ये सारा टेस्ट इसमें आ जाएगा पनीर में। फिर इसको पकाना है। तब तक हम ग्रेवी की तैयारी करेंगे। तो बस पंद्रह मिनट इसे ढककर अच्छे से रख दीजिए।
जब तक हमारा पनीर मैरिनेट हो रहा है तब तक हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे कढ़ाई गैस पे चढ़ा दिया है, ये गर्म हो गया है। तो इसमें हम वन थर्ड कप ऑयल डालेंगे। देखिए वन थर्ड कप मैंने लिया था, लेकिन एक चम्मच के लगभग मेरा बच गया है, तो अभी मैं इतना ही डालती हूँ। अब इसे गर्म करना है। ऑयल अभी अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें हमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डालना है, तो ये जंप करेगा, तो इसलिए आप गैस अभी थोड़ी देर के लिए बंद कर दीजिए। और ये ये मेरा बड़ा चम्मच है, तो एक टीस्पून ये है, एक टीस्पून के लगभग जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल के थोड़ा बंद कर दीजिए। अब गैस जला लीजिए और ध्यान से कवर डाल के आप थोड़ा चला लीजिए। जब तक ये हो रहा है इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालते हैं, इससे कलर बहुत ही सुंदर आता है। अब मैं इसमें बहुत ही थोड़ा, मतलब वन फोर्थ टीस्पून ही होगा छोटा चम्मच में, मैं इसमें Kashmiri Red Chilli Powder डाल रही हूँ। इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। और थोड़ी देर इसको पका लीजिए। अब इसमें मैं, ये मेरा डेढ़ डेढ़ प्याज है, एक पूरा और एक आधा, उसको मैंने क्रश कर लिया, इसे मैंने पीसा नहीं है, बस इसको क्रश करके इसमें डाल दीजिए। मैंने इसे मीडियम फ्लेम में चार से पाँच मिनट तक भुना है। देखिए अब ये प्याज और अनियन गार्लिक दोनों पक गए हैं, ये साइड छोड़ रहे हैं, तेल देखिए छूट रहा है। अभी हम इसमें थोड़ा धनिया पत्ता डालेंगे, इसे भी चला लेंगे। इसमें ज़्यादा मसाला मैंने नहीं डाला है, बहुत ही इजी स्टेप से मैंने इसे बनाया है। इसे आप एक बार ज़रूर अपने घर पे बनाएं। अभी ये मेरा पंद्रह से बीस काजू का पाउडर है, इसे मैंने बस सूखा पीस लिया है, ये हम इसमें डाल देंगे। ये ग्रेवी को बहुत ही रिच रिच लुक देगा। इसे भी चलाना है। जब चिपकने लगे तो हल्का हल्का आप पानी डाल सकती हैं, ज़्यादा नहीं।
अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। याद रखिए कि आपने मैरिनेशन में भी नमक डाला है तो बहुत ज़्यादा नमक मत डालिएगा, मैंने कम ही डाला है। और हल्दी भी कम ही डालना है, मैंने बहुत थोड़ा सा हल्दी लिया है। यह है मेरा चिकन सिक्सटी फाइव मसाला, कबाब मसाला भी इसको बोलते हैं। ये डालना है एक बड़ा चम्मच और वन टीस्पून ये है मेरा Kitchen King Masala. अब अच्छे से मिला लीजिए और कोई मसाला डालने की आपको ज़रूरत नहीं है, बस यही दो मसाले से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। ये मैंने एक टीस्पून केचप और हाफ टीस्पून चिली सॉस लिया है, वो भी डाल देना है और सबको अच्छे से मिला लीजिए। तो हमारा जो ग्रेवी का जो मसाला है वो लगभग तैयार हो गया है। देखिए साइड से तेल छोड़ रहा है ये और स्मेल भी बहुत ही अच्छा आ रहा है। ठीक है, जब तक हमारा ग्रेवी बन रहा है तब तक हम पनीर को पका लेते हैं। पनीर को मैं गैस पे पकाऊंगी, उसको आप तंदूर पे भी पका सकते हैं, ओ टी जी में भी पका सकते हैं, लेकिन मैं इसको ग्रिल करूंगी गैस पे। आप देख सकते हैं मैंने पनीर को, ऑनियन को और शिमला मिर्च को बारी बारी से एक स्कीवर में घुसा लिया है। तो देख सकती है इस तरह से घुसाना है। और अब हम इसे डायरेक्ट गैस पे ही तंदूर इफेक्ट देंगे। ध्यान से हाथ बचा के ऐसे ऐसे हमें घुमाना है। ये धीरे धीरे कुक होगा और बहुत ही अच्छा इफेक्ट आएगा इसमें। अभी आप देख रहे हैं मैं इसको पका रही हूँ गैस पे, डायरेक्ट गैस पे मैं इसको पका रही हूँ। और थोड़ा थोड़ा टर्न करते जाएं और धीरे धीरे आप थोड़ा थोड़ा करके स्कीवर में डालिएगा तो आपको थोड़ा ठीक ठीक से होगा आपका, नहीं तो वो जलने के चांसेस होते हैं। अभी आप देख सकती हैं कि ग्रेवी मेरा बन के रेडी है। इसमें मैंने थोड़ा थोड़ा करके पानी डाला है और मैंने जो तंदूर किया था गैस पे वो भी मेरा रेडी है। देख सकती हैं बहुत अच्छा कलर आया है। और इसका जो मसाला बचा हुआ है, अगर नमक आपका थोड़ा उसमें कम है तो आप डाल सकती हैं। तो मैं मेरा नमक ठीक ठाक है तो मैं एक चम्मच इसमें डाल रही हूँ।
और अच्छे से इसको भी पका लीजिए, क्योंकि इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट भी था, दही भी है, तो सारा सबका कच्चापन चला जाए तब तक थोड़ा सा पकाना है। अब आप देख रही हैं कि ये तेल छोड़ चुका है और देखिए कितना प्यारा कलर आया है। अब बस हम अपना पनीर, कैप्सिकम और प्याज वाला डाल देंगे इसमें और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। हल्के हाथों से कीजिएगा, पनीर टूट सकता है। कुछ देर इसमें इसको पकाना है मसाले में, ताकि मसाला पूरा अच्छे से पनीर में मिक्स हो जाए। तो कुछ देर आप इसको पकाइए ढक करके भी। तो मैं इसे दो तीन मिनट के लिए ढक रही हूँ। देखिए दो तीन मिनट मैंने इसको धीमी आंच में पकाया है और कितना अच्छा लग रहा है। हल्के हाथों से मिलाना है। अब अगर आपको बस ड्राई ही खाना है तो आप इसी तरह से इसको रख सकती है। अगर आप, आपको ग्रेवी थोड़ा और चाहिए तो आप थोड़ा पानी डालिए, ज़्यादा पानी मत डालिए। ज़्यादा डालने से टेस्ट भी थोड़ा कम हो जाता है। तो मैंने हाफ कप पानी लिया था, उसमें भी मैंने हाफ ही डाला है अभी तक, तो मेरे ख्याल से और थोड़ा पानी, ठीक है, बस इतना ही पानी डालना है और थोड़ा सा इसको एक बॉयल आने तक पकाना है। मैं एक बॉयल का वेट कर रही हूँ। थोड़ा सा ढककर धीमी आंच में एक बॉयल आने दें। देखिए अच्छे से बॉयल भी आ गया है। मैं इस समय थोड़ा सा इसमें चीनी डालूंगी, थोड़ा, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा। ये डालने से जो टेस्ट है वो बहुत ही निखर के आता है, टेस्ट बैलेंस हो जाता है। और इसको मिला लेना है और देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये। और इसके बाद बस लास्ट में आपको धनिया पत्ता डालना है और ये रेडी है सर्व करने के लिए। तो मेरा पनीर बट paneer Tikka मसाला बन के तैयार है। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.